The 100 season 7. Clark अपने सामने बार्डो के गार्ड्स के रूप में ऑक्टेविया, डियोसा और इको को देखकर चौंक जाती है। यहाँ पर हम लोगों को तीन महीने पहले के समय में ले जाया जाता है, जबकि एंडर्स ने डियोसा, होप, इको और ऑक्टेविया के सामने बार्डो की तरफ से आखिरी लड़ाई लड़ने का प्रपोजल रखा था। एंडर्स उन चारों को एक ऐसे ग्राउंड में ले जाता है जहाँ पर जाने से पहले वो उन चारों को मास्क पहनने के लिए बोलता है। वो कहता है कि अगर उन लोगों ने मास्क नहीं पहना तो वहाँ मौजूद हवा के कारण उनकी बॉडी पूरी तरह से पत्थर में कन्वर्ट हो जाएगी। जब वो चारों लोग मास्क पहनकर एंडर्स के साथ बाहर निकलते हैं, तब वो वहाँ पर मौजूद कई लोगों की बॉडीज को देखते हैं जो कि पत्थर में कन्वर्ट हो चुकी है। ऑक्टेविया, इको, होप और डियोसा की ट्रेनिंग शुरू हो जाती है और उन लोगों का हेड ट्रेनर लेविट को बनाया जाता है। लेविट ने क्योंकि एम कैप के जरिए उन लोगों की मेमोरीज को पढ़ लिया था और उन लोगों के बारे में काफ़ी कुछ जानता था, इसीलिए एंडर्स ने उसे हेड ट्रेनर के रूप में चूज किया था। जब ऑक्टेविया, इको, होप और डियोसा प्रैक्टिस कर रहे होते हैं, तब एंडर्स चार और लोगों को वहां पर प्रैक्टिस करने के लिए लेकर आता है। वो अपने साथ लाए हुए चार लोगों को उन चारों से लड़ने के लिए कहता है। ऑक्टेविया, इको, होप और डियोसा जल्दी ही एंडर्स के लाए हुए उन चारों आदमियों को मार गिराती हैं। एंडर्स उन चारों को अपने तरीके से ट्रेनिंग देना चाहता है। थोड़े समय बाद दिखाया जाता है कि इन लोगों को डर से भी इंट्रोड्यूस करवाया जाता है, जहां पर डियोसा को एक कैबिन में बांध दिया जाता है और कोई उसकी बेबी होप को मारने की कोशिश करता है। डियोसा देखती है कि वहां पर एंडर्स आता है और उस बेबी को अपनी गोद में उठाकर बाहर निकलने लग जाता है। एंडर्स डियोसा को बताता है कि ये बेबी उसकी बेबी होप नहीं है, अब ये बार्डो की संपत्ति है और वो इसे अपने साथ रखेगा। डियोसा एंडर्स को होप को ले जाते हुए देखती है और वो उसे ले जाते हुए देखकर बहुत जोरों से चिल्लाने लग जाती है। तब एंडर्स डियोसा को बताता है कि डियोसा टेस्ट में फेल हो चुकी है। वो डियोसा को ये भी बताता है कि ऑक्टेविया और होप भी इस टेस्ट में फेल हो चुके हैं। एंडर्स डियोसा को बताता है कि अगर वो सभी लोग इस तरह टेस्ट में फेल होते रहे तो उन सभी लोगों को स्काईरिंग प्लेनेट पर मरने के लिए भेज दिया जाएगा। एंडर्स अपनी बात क्लियर करता है कि उन लोगों को मन लगाकर ट्रेनिंग में पार्टिसिपेट करना पड़ेगा और यहाँ की बातें सीखनी होगी। ऑक्टेविया, इको, होप और डियोसा ये देखते हैं कि बार्डो के लोगों ने एक बेबी लैब बनाया हुआ था जहाँ पर वो लोग टेस्ट ट्यूब में बेबीज बनाया करते थे। उन लोगों को पता चलता है कि ये लोग बच्चों की होने वाली बीमारी को पहले से ही क्योर कर देते हैं और यहाँ पर एक हेल्दी बच्चा जन्म लेता है। उन लोगों को ये भी बताया जाता है कि बच्चे के पैदा होने के बाद उन्हें एक ग्रुप पाल पोस कर बड़ा करता है और उन्हें शेफर्ड के रूल्स के बारे में बताया जाता है। वो लोग बार्डो के लिए पूरी तरह से डेडिकेटेड होते हैं और उन्हें डिसिपल्स कहकर बुलाया जाता है। ऑक्टेविया, इको, होप और डियोसा बच्चों की एक क्लास को भी अटेंड करते हैं, जहां पर उन बच्चों को शेफर्ड की पूरी लाइफ जर्नी के बारे में बताया जाता है। वहां वो सभी मिलकर शेफर्ड के बारे में प्रेयर कहते हैं और मेडिटेशन भी करते हैं। उस क्लासरूम से बाहर निकलते समय होप बहुत ज़्यादा डिस्टर्ब हो जाती है। होप कहती है कि ये लोग बच्चों को बच्चों टाइप से बड़ा नहीं कर रहे हैं, वो लोग उनका ब्रेन वॉश करते हैं। लेकिन इको होप को समझाती है और कहती है कि तुम नहीं जानती कि बचपन इससे भी बुरा हो सकता है और वो उसने खुद जिया है। रूम में आने के बाद इको होप को समझाती है कि उनके ऊपर लगातार डिसिपल्स नजर रखे हुए हैं, इसीलिए होप को अब स्मार्ट प्ले करना होगा। होप ये बात सुनकर इको के ऊपर गुस्सा करने लग जाती है, जबकि ऑक्टेविया इको को समझते हुए होप को समझाने की कोशिश करती है और उसे अपने गुस्से को कंट्रोल में रखने के लिए कहती है। डियोसा भी होप को समझाती है कि यहाँ पर मौजूद सभी डिसिपल्स चाहते हैं कि ये लोग पूरी तरह से दिल और दिमाग से उन लोगों के फॉलोअर्स बन जाएं और उनकी ट्रेनिंग में सक्सेसफुल रहें। नेक्स्ट डे ऑक्टेविया, इको, डियोसा और होप की सूट्स और वेपन्स के साथ ट्रेनिंग शुरू हो जाती है। जब ये सभी लोग लेविट के साथ वेपन्स रूम में होते हैं, तब लेविट इन लोगों को बायोहैजर्ड रूम के बारे में बताता है। वहां पर एक ऐसा आइसोलेटेड कंपाउंड रखा हुआ है जो कि पूरे बार्डो ग्रह को नष्ट कर सकता है। उस आइसोलेटेड कंपाउंड को बार्डो ग्रह के लोग जैम नाइन कहकर बुलाया करते हैं और उसकी एक अकेली बूंद पूरे प्लेनेट को डिस्ट्रॉय करने के लिए काफ़ी है। अगली ट्रेनिंग इन लोगों की ब्लाइंड फोल्डेड होकर शूट करना है। इन चारों के पार्टनर्स उन लोगों को गाइड करने के लिए आ जाते हैं कि इन लोगों को किस तरह से निशाना लगाना होगा। जब ऑक्टेविया, होप और डियोसा अपने निशाने को लगाने की कोशिश में ही लगे रहते हैं, तब इको बिना अपने पार्टनर की मदद के ही परफेक्ट निशाना लगाकर सबको आश्चर्यचकित कर देती है। होप का कहना है कि किसी भी युद्ध को जीतने के लिए आपको नियमों को जानने की ज़रूरत नहीं होती। एंडर्स इको को देखकर बहुत ज़्यादा इम्प्रेस्ड हो जाता है। उस दिन की ट्रेनिंग के ख़त्म होने के बाद लेविट ऑक्टेविया के पास आता है और उसे अगले लेवल के बारे में बताता है। लेविट ऑक्टेविया को बताता है कि उन लोगों का अगले लेवल में पास होना बहुत ज़रूरी है और इसके लिए ऑक्टेविया को अपने इमोशंस को काबू में रखना होगा। एक सीन में दिखाया जाता है कि होप अपने दिमाग में बार्डो से रिवेंज को लेकर इको के रूम में आती है। वो इको को कहती है कि वो दोनों मिलकर ऑक्सीजन फॉर्म में आग लगा देते हैं और बार्डो पे मौजूद हर लोग को मार डालते हैं और यहाँ से भागकर एनोमली स्टोन का यूज करते हुए वापस चले जाते हैं। होप ये कहते हुए ऑक्सीजन फॉर्म की ओर बढ़ने लग जाती है। इको उससे बात करने के लिए उसके पीछे पीछे जाती है। होप कोशिश करती है कि वो अपनी बातों से इको को अपनी तरफ कर ले। वो इको को बेलेमी की भी याद दिलाती है कि अगर वो उसका साथ देगी तो वो बेलेमी की मौत का बदला भी ले सकती है। इको उस वक्त होप को कहती है कि उन लोगों को ऑक्टेविया और डियोसा से भी इस मामले में बात करनी चाहिए, लेकिन होप इको की कोई भी बात नहीं सुनती और वो पेड़ों के बहुत नजदीक पहुंच जाती है। वो वहां पर आग लगाने ही वाली होती है, तभी इको उसके पैरों में एक चाकू मार देती है। होप इको द्वारा पैर में चाकू मारे जाने पर भी नहीं रुकती, वो वहां पर आग लगाना चाहती है, तब इको और कोई चारा न देखकर होप के गले में चाकू फेंककर मार देती है, जिससे कि होप तुरंत ही मर जाती है। हमें ये दिखाया जाता है कि ये इको का एक माइंड टेस्ट चल रहा था, जिसमें कि वो अब पास हो चुकी है। इसी तरह का टेस्ट डियोसा और ऑक्टेविया के साथ भी होता है, जिसमें कि उन दोनों ने अपने अपने माइंड के स्टिमुलेशन में होप को मार दिया और वो दोनों भी टेस्ट के इस लेवल को पास कर लेते हैं। लेकिन वहीं पर होप अपने स्टिमुलेशन में डियोसा को नहीं मार पाती और वो इस टेस्ट में फेल हो जाती है। एंडर्स ऑक्टेविया, इको और डियोसा को लेवल टू का टैटू देता है और वो इको से बहुत ज़्यादा इम्प्रेस्ड है, इसीलिए वो इको से कहता है कि अब वो डिसाइड करेगी कि होप का क्या करना चाहिए। इको होप के लिए सजा निर्धारित करती है कि उसे पाँच साल के लिए स्काईरिंग प्लेनेट के ऊपर अकेले भेज देना चाहिए। अब एक बार फिर से चलते हैं सैंक्टम की ओर, जहां पर निकी और उसके साथियों ने नेल्सन के साथ मिलकर सभी लोगों को बंदी बना लिया है। उन लोगों ने पैलेस के ऊपर कब्जा कर लिया है। इमोरी मैडी को सांत्वना देने की कोशिश करती है और उसे कंफर्ट महसूस करवाना चाहती है, लेकिन नेल्सन मैडी को खींचकर दूर ले जाता है। निकी वहां मौजूद लाउड स्पीकर पे अनाउंस करती है और ये अनाउंसमेंट रशल और डैनियल प्राइम के लिए था कि अगर वो लोग सभी को वहां पर जिंदा देखना चाहते हैं तो वो लोग रेवन को 20 मिनट के अंदर उसके सामने हाजिर करें, नहीं तो वो एक एक करके वहां मौजूद सभी लोगों को मारना शुरू कर देगी और जिसमें वो सबसे पहले काइली यानी कि इमोरी को मारेगी। इमोरी चिल्लाकर मॉर्फी को वार्न करना चाहती है, लेकिन निकी तभी लाउड स्पीकर को ऑफ कर देती है। मॉर्फी निकी के सामने जाकर सरेंडर करने के लिए तैयार हो जाता है। तभी इंदिरा गैब्रियल के कैंप से लौटकर वापस आती है और सभी को बताती है कि वहां पर सभी लोग मिसिंग हैं। इंदिरा वहां आकर सभी को बताती है कि उसे गैब्रियल के टेंट के आसपास कुछ अननोन डेड बॉडीज मिली हैं। मॉर्फी और इंदिरा अब समझ नहीं पाते कि वो लोग रेवन को निकी के दिए हुए समय में वापस कैसे लेकर आए, क्योंकि रेवन क्लार्क और पूरे ग्रुप के साथ मिसिंग है। मॉर्फी के दिमाग में प्लान आता है। वो चाहता है कि वो शेड हेडा को लेकर अब पैलेस में जाए, जिससे कि उन लोगों को कुछ समय मिल जाए। शेड हेडा मॉर्फी और इंदिरा की इस बात को मानकर उनका साथ देने के लिए तैयार हो जाता है। बदले में वो शर्त रखता है कि उसे 20 मिनट के लिए बाहर निकलने दिया जाए और उसके साथ किसी को चेस खेलने रोज भेजा जाए। इंदिरा जब शेड हेडा की इन शर्तों को मान लेती है, तब वो इंदिरा के सामने अपनी कुछ और डिमांड्स रखता है। शेड हेडा क्योंकि रशल की बॉडी में है तो वो पैलेस के नीचे की सीक्रेट टनल के बारे में जानता है। वो सभी लोग सीक्रेट टनल का यूज करके पैलेस तक पहुंचते हैं। रशल और मॉर्फी जब पैलेस में पहुंचते हैं तब नेल्सन उन लोगों को बोलता है कि वो वहां मौजूद सभी लोगों को अपने बारे में पूरी सच्चाई बता दें कि वो लोग कोई प्राइम नहीं है। मॉर्फी और इमोरी अपनी प्राइम न होने की सच्चाई को वहां मौजूद सभी लोगों को बता देते हैं। निक्की अभी भी अपनी बात पर अड़ी हुई है और उसे रेवन वहां पर किसी भी हालात में चाहिए। वो मॉर्फी से कहती है कि उसके पास एक मिनट का समय है, अगर रेवन यहाँ पर नहीं पहुंची तो वो इमोरी को मार डालेगी। तभी रशल अपने प्राइम न होने की सच्चाई वहां मौजूद सभी लोगों को बता देता है। रशल के मुंह से ये सुनते ही वहां मौजूद रूम में चारों तरफ अफरा तफरी मच जाती है। मॉर्फी के दिमाग में एक आइडिया आता है और वो निकी से कहता है कि हैच को रेडिएशन रूम में भेजने का प्लान उसका था, रेवन का नहीं था, और वो इमोरी को छोड़कर मॉर्फी को मार दे। उसी वक्त पिछले दरवाजे का यूज करते हुए इंदिरा और उसके लोग अंदर घुस आते हैं। इंदिरा वॉन क्रू को ऑर्डर देती है कि वो वहां मौजूद प्राइम्स के फॉलोअर्स को छोड़कर सभी लोगों को बाहर निकाल ले। इंदिरा चाहती है कि प्राइम के फॉलोअर्स रशल के ऊपर गुस्सा हो जाएं और वो शेड हेडा को रशल समझते हुए उसे मार डालें। इंदिरा वॉन क्रू को दरवाजे के बाहर खड़े रहने का ऑर्डर देती है और वहां से निकल जाती है। मॉर्फी दरवाजे के बाहर खड़ा हुआ अंदर से आती हुई आवाजों को सुनता है। वो गार्ड्स के ऊपर चिल्लाता है और उन्हें दरवाजा खोलने के लिए कहता है, लेकिन वॉन क्रू के गार्ड्स दरवाजा नहीं खोलते। मॉर्फी चिल्लाकर उन सभी को कहता है कि शेड हेडा उन सबको मार रहा है। तभी अंदर से डार्क कमांडर शेड हेडा की जोरों से आवाज सुनाई देती है। वो सभी को चिल्लाकर उनकी अपनी लैंग्वेज ट्रिगेडल स्लैंग में दरवाजा खोलने के लिए कहता है। वॉन क्रू के सभी गार्ड्स अपने डार्क कमांडर की अपनी लैंग्वेज में आवाज सुनकर तुरंत ही दरवाजा खोल देते हैं और वो लोग देखते हैं कि शेड हेडा वहां पर खड़ा हुआ है और उसके चारों तरफ डेड बॉडीज पड़ी हुई है। शेड हेडा ने उन सब लोगों को मार डाला है। वॉन क्रू के सभी लोग झुककर शेड हेडा के सामने नील डाउन हो जाते हैं।
मॉर्फी और इमोरी जब अंदर पहुंचते हैं तब वो देखते हैं कि शेड हेडा वहां से जा चुका है। मॉर्फी और इमोरी वहां मौजूद घायल लोगों की मदद करने लग जाते हैं। इंदिरा भी वहां पहुंचती है। अब उन लोगों के सामने ये चिंता है कि शेड हेडा कहाँ जा सकता है। तभी उन लोगों को मैडी का ख्याल आता है। वो सभी उस डायरेक्शन में भागते हैं। इधर मैडी एक टेवर्न में अपने डॉग के साथ मौजूद है। तभी वहां पर शेड हेडा उसके पास पहुंच जाता है। वो मैडी को धमकाने लगता है। वो मैडी को अपने सामने नील डाउन करने के लिए कहता है। शेड हेडा मैडी को बताता है कि वो इस वक्त मैडी को नहीं मार सकता, क्योंकि अगर उसने मैडी को मार दिया तो इंदिरा और पूरी सिचुएशन उसके हाथ से निकल जाएगी। वो मैडी को अपने सामने नील डाउन होने के लिए मजबूर करता है। जब मैडी उसके सामने नील डाउन हो जाती है तो शेड हेडा खुश होकर वहां से चला जाता है। जब मॉर्फी मैडी के पास उसे ढूंढता हुआ आता है तब शेड हेडा वहां से जा चुका होता है। मैडी बहुत ज्यादा डिप्रेस्ड है। मॉर्फी धीरे धीरे मैडी को नॉर्मल करने की कोशिश करता है। मॉर्फी मैडी से पूछने ही वाला होता है कि वहां पर शेड हेडा के आने के बाद क्या हुआ था, तभी उन सभी लोगों को लाउड स्पीकर पर हो रही अनाउंसमेंट सुनाई देती है, जिसमें शेड हेडा सभी लोगों को बता रहा है कि इंदिरा ने उन लोगों से झूठ बोला था, उन लोगों का कमांडर अभी भी जीवित है और वो शेड हेडा के रूप में उनके सामने है। शेड हेडा लाउड स्पीकर पर ही ग्राउंडर्स की लीनिएज को रिसाइट करना शुरू कर देता है। ये वॉन क्रू के सभी लोगों के लिए एक इंडिकेशन था कि उन लोगों का कमांडर अब जीवित है और उन लोगों के बीच में ही है। सभी वॉन क्रू के लोग वहां इकट्ठा होना शुरू हो जाते हैं। तब शेड हेडा बाहर निकल कर आता है। वॉन क्रू के सभी मेंबर शेड हेडा के सामने नील डाउन कर लेते हैं। इंदिरा शेड हेडा के सामने आती है और वो कहती है कि वो शेड हेडा के सामने नील डाउन करने के लिए तैयार नहीं है। इंदिरा शेड हेडा को अपने से लड़ने के लिए चैलेंज करती है। शेड हेडा इंदिरा के इस चैलेंज को एक्सेप्ट कर लेता है और उन दोनों में लड़ाई शुरू हो जाती है। लड़ाई के ही बीच में इंदिरा के एक वार से शेड हेडा की तलवार नीचे गिर जाती है, लेकिन शेड हेडा फिर इंदिरा को नीचे गिरा देता है। इंदिरा वहीं मौजूद क्राउड में से एक आदमी की तलवार को लेकर फिर से शेड हेडा से लड़ाई करना शुरू कर देती है, लेकिन शेड हेडा क्योंकि बहुत ज्यादा ताकतवर है, वो इंदिरा को नीचे गिरा देता है और उसकी गर्दन के ऊपर अपना पैर रख के खड़ा हो जाता है। तभी पीछे से मैडी एक तलवार लेकर शेड हेडा के ऊपर अटैक करती है और उसकी एक आंख के ऊपर वार करती है। शेड हेडा बुरी तरह से घायल हो जाता है, लेकिन फिर भी वो मैडी से लड़ाई करने लग जाता है। वो मैडी को नीचे गिरा देता है और उसे मारने ही वाला होता है। तब इंदिरा चिल्लाकर शेड हेडा को बीच में रोकती है और वो उसे कहती है कि वो उसके सामने नील डाउन होने के लिए तैयार है, बदले में शेड हेडा मैडी को छोड़ दे। इंदिरा वहां मौजूद ट्री क्रू के सभी लोगों को शेड हेडा के सामने नील डाउन होने के लिए कहती है। ट्री क्रू के सब लोग शेड हेडा के सामने नील डाउन हो जाते हैं और डार्क कमांडर ये देख के बहुत खुश हो जाता है। वो जोरों से चिल्लाने लग जाता है और अपने आप को सैंक्टम का कमांडर घोषित कर देता है। अचानक ही शेड हेडा को महसूस होता है कि मैडी वहां से जा चुकी है। वो शेंगेडे क्रू के कुछ गार्ड्स को मैडी को खोजने के लिए और उसे देखते ही मार देने के लिए भेज देता है। मॉर्फी और इमोरी मैडी के साथ कई लोगों को न्यूक्लियर रिएक्टर रूम के अंदर छिपा लेते हैं। शेड हेडा शेंगेडे क्रू के कमांडर नाइट को ऑर्डर देता है कि वो वहां मौजूद डेड बॉडीज के सभी परिवार वालों को खोजें और उन लोगों को भी मौत के घाट उतार दें। जब नाइट शेड हेडा से इस बारे में ऑब्जेक्शन करता है, तब शेड हेडा कहता है कि वो किसी भी छोटे बच्चे को जीवित नहीं छोड़ेगा जिससे कि वो बड़ा होकर शेड हेडा से रिवेंज लेने के लिए तैयार हो जाए। इधर बार्डो के हालात भी बहुत नॉर्मल नहीं है। क्लार्क और उसके साथियों को शेफर्ड के साथ डील करना है। जब इको, डियोसा और ऑक्टेविया क्लार्क को बताते हैं कि वो लोग अब बार्डो के सोल्जर्स हैं और वो लोग डिसिपल्स के साथ उस आखिरी लड़ाई में जाने के लिए पूरी तरह से तैयार हैं। क्लार्क उन लोगों की इस बात को सुनकर सोच में पड़ जाती है। क्लार्क बिल से कहती है कि वो अकेले में अपने दोस्तों से बात करना चाहती है और उसके बाद ही वो बिल को की देकर उसकी मदद करेगी। क्लार्क जल्दी जल्दी अपने दोस्तों से बात करने के लिए वहां से चली जाती है। क्लार्क अपने मन में ये समझ चुकी है कि उसके दोस्त इको, ऑक्टेविया और डियोसा अभी भी उसके साथ ही हैं, क्योंकि उन लोगों को पता है कि क्लार्क के ब्रेन में अब फ्लेम मौजूद नहीं है, लेकिन उसके बारे में उन्होंने शेफर्ड को कुछ भी नहीं बताया। इसका मतलब अंदर ही अंदर कुछ गड़बड़ है और क्लार्क बात की सच्चाई तक पहुंचना चाहती है, इसलिए वो अपने दोस्तों से अकेले में मिलना चाहती है। नाइला, गैब्रियल और जॉर्डन एनोमली स्टोन रूम में बिल के साथ वहीं पर रह जाते हैं और बाकी लोग क्लार्क के साथ उसके दोस्तों के पास मिलने के लिए चले जाते हैं। इधर हम लोग को दिखाया जाता है कि होप एक अकेले सेल में बंद है। इको उससे मिलने के लिए आती है और वहां मौजूद गार्ड को होप के सामने ही मार डालती है। इको होप को अपने प्लान के बारे में बताती है। इको का प्लान है कि वो यहाँ मौजूद सभी लोगों को मार डालेंगे। इको होप को कहती है कि वो अपना बदला लेने के लिए बाहर जा रही है और इको इस बीच अपने सभी साथियों को इकट्ठा करके एनोमली स्टोन रूम की तरफ ले जाए। इको होप को इस काम को करने के लिए एक घंटे का समय देती है। इधर क्लार्क डियोसा और ऑक्टेविया से मिलने उन लोगों के रूम में जाती है। क्लार्क और ऑक्टेविया एक दूसरे से मिलकर बहुत खुश होते हैं। जब वो लोग आपस में बात कर रहे होते हैं तभी होप वहां पर एंटर करती है। होप वहां मौजूद सभी लोगों को इको के प्लान के बारे में बता देती है। होप उन लोगों को बताती है कि इस काम में होप की मदद लेविट ने की है। ऑक्टेविया को इको का ये प्लान कुछ गड़बड़ महसूस होता है। डियोसा भी होप को इको के प्लान से दूर रहने की सलाह देती है। ऑक्टेविया और डियोसा दोनों नहीं चाहते कि बार्डो पर रहने वाले इनोसेंट लोग इन लोगों के बदले की भावना के कारण मारे जाएं और बाद में होप इसके बारे में सोचकर गिल्टी महसूस करे। इधर एनोमली स्टोन रूम में नाइला और जॉर्डन बिल के साथ बात करते हैं। बिल नाइला को ट्रिगेडेस्लैंग की लैंग्वेज बोलता देखकर बहुत ज़्यादा खुश होता है। उसे ये लगता है कि उसकी बेटी की बनाई हुई लैंग्वेज अब इन लोगों की भाषा बन चुकी है। बिल नाइला और जॉर्डन को अपनी अब तक की डिस्कवरी के बारे में बताता है कि उसने एनोमली स्टोन के ऊपर मौजूद सिंबल्स को डिकोड कर लिया है और वो उन लोगों को उसका मतलब भी बताता है। बिल उन लोगों को बताता है कि ये स्टोन एक लास्ट वॉर की तरफ इंडिकेट कर रहा है और वो इस लास्ट वॉर को लड़ने के लिए बहुत ज़्यादा उत्साहित है, क्योंकि उसके बाद उन लोगों को और कोई लड़ाई नहीं लड़नी पड़ेगी। लेकिन बिल के सामने अभी ये प्रॉब्लम आ गई है कि वो एनोमली स्टोन पर मौजूद पूरे कोड्स को डिकोड नहीं कर पाया है और इसके लिए उसे क्लार्क के हेड में मौजूद आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस की मदद की ज़रूरत पड़ेगी। बिल का ये मानना है कि क्लार्क के अंदर जो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस मौजूद है वो इस कोड को डिकोड करके उसे लास्ट वॉर तक ले जाने में मदद कर सकती है। जॉर्डन नहीं समझ पाता कि बिल इस लास्ट वॉर के लिए इतना एक्साइटेड क्यों है, लेकिन बिल उसे समझाता है कि इसके बाद आगे कोई भी लड़ाई नहीं होगी और वो लोग शांति से अपना जीवन व्यतीत कर पाएंगे। बिल जॉर्डन और नाइला को ये भी बताता है कि वो इतने साल तक बार्डो में क्रायोस्लीप के जरिए जीवित रहा है। बिल गैब्रियल के साथ लंच करने के लिए बाहर जाता है। बिल लंच करते करते गैब्रियल के साथ बहुत फ्रेंडली होने की कोशिश करता है। वो गैब्रियल को बताता है कि वो और गैब्रियल दोनों एक ही समान सेल्फ मेड मैन हैं। गैब्रियल शेफर्ड की बातों को बहुत ध्यान से सुनता है। वो अंदर ही अंदर बिल की बातों से बिल्कुल भी एग्री नहीं करता और उसे कहता है कि तुम एक इनह्यूमन आर्मी को लेकर पूरी ह्यूमन रेस को बचाने के लिए लड़ाई नहीं कर सकते। उन लोगों की बातें चल ही रही होती है तभी वहां पर एंडर्स आता है। एंडर्स बिल से अकेले में बात करना चाहता है। गैब्रियल ये देखकर वहां से उठकर वापस एनोमली स्टोन रूम की ओर चला जाता है। इधर जब गैब्रियल और बिल लंच कर रहे होते हैं तब जॉर्डन एनोमली स्टोन पर लगे हुए सिंबल्स को देखकर और उसके डिकोडिंग को देखकर पजल्ड हो जाता है। जॉर्डन ने मॉन्टी से कोरियन लैंग्वेज सीखी थी और उसे लगता है कि यहाँ पर कुछ सिंबल्स कोरियन लैंग्वेज में लिखे हुए हैं जिनका मतलब वो नहीं है जिसे कि इन्होंने डिकोड किया गया और उन सिंबल्स का मतलब वो नहीं निकलता जो कि यहाँ पर बताया गया है। जॉर्डन नाइला को उन सिंबल्स को पढ़ के बताता है कि ये लोग एक लास्ट वॉर के बारे में बात कर रहे हैं, पर जॉर्डन के अनुसार ये एक लास्ट वॉर नहीं हो सकती, ये एक टेस्ट है जो कि आने वाली ह्यूमन रेस के भविष्य को डिसाइड करने वाला है। जॉर्डन उन कोड्स को पढ़कर ये भी बताता है कि इस टेस्ट को बिल कैडोगन नहीं देगा। इधर ऑक्टेविया, डियोसा और क्लार्क सभी होप के पीछे पीछे बाहर निकलते हैं। ऑक्टेविया लेविट को अपने कमरे में बंधा हुआ पाती है। वो देखती है कि इको ने उसे बुरी तरह से मारा है। लेविट ऑक्टेविया को बताता है कि इको ने उनके दो लोगों को मार दिया है और उसने बायो वेपन जैम नाइन को भी अपने कब्जे में कर लिया है, जिससे कि पूरे बार्डो ग्रह को खतरा हो सकता है। लेविट ऑक्टेविया को बताता है कि इको का प्लान है कि वो उस जैम नाइन की ड्रॉप को वाटर सिस्टम में मिला देगी, जिसके कारण ये पूरा ग्रह तबाह हो जाएगा। ऑक्टेविया ये सुनकर घबरा जाती है। वो तुरंत ही इको की खोज में निकल जाती है, लेकिन वो जाते जाते लेविट को फिर से बांध देती है। उन सभी लोगों को इको मेंटेनेंस एरिया में मिलती है, जहां पर कि वो जैम नाइन की एक ड्रॉप को वाटर पाइप में डालने ही वाली होती है। ऑक्टेविया इको को ऐसा करने से मना करती है। ऑक्टेविया इको को बोलती है कि बार्डो ग्रह पर बहुत सारे इनोसेंट लोग हैं जिनसे इको बेलेमी की मौत का बदला नहीं ले सकती। इको ऑक्टेविया की इस बात को मानने से मना कर देती है। तब क्लार्क इको को समझाने की कोशिश करती है। क्लार्क इको को कहती है कि बेलेमी कभी भी इस तरह से बदला लेना नहीं चाहता था। इको क्लार्क को समझाने की कोशिश करती है कि वो ये अपने प्यार के कारण नहीं कर रही है, उसे बार्डो के लोगों से बदला लेना है। रेवन भी इको को समझाने की कोशिश करती है। वो उसे याद दिलाती है कि इको और बेलेमी स्काई रिंग प्लेनेट पर छह साल तक एक दूसरे के साथ रहे हैं और इको को उस समय को याद करके यहाँ के इनोसेंट लोगों को छोड़ देना चाहिए। इको रेवन की भी कोई बात नहीं सुनती। तब रेवन इको से कहती है कि वो यहाँ के लोगों को मारने से पहले रेवन को मार दे। इको रेवन की इस बात को सुनकर रोने लग जाती है। डियोसा उस वक्त मौका देखकर इको के हाथ से ड्रॉपर को ले लेती है। तभी वहाँ पर एंडर्स एंटर करता है। एंडर्स उन सभी लोगों को बताता है कि इको ने बार्डो ग्रह के कई लोगों को मार दिया है और कई लोगों को उसने बुरी तरह से टॉर्चर किया है। डियोसा एंडर्स की इस बात को सुनकर उसे जैम नाइन की बोतल थमा देती है। तभी वो सब लोग देखते हैं कि एंडर्स वहां पर अकेला नहीं है, उसके साथ उसके पीछे उसकी इनविजिबल आर्मी भी है। एंडर्स उन सभी को बताता है कि अब इको को स्काईरिंग प्लेनेट पर 20 साल के लिए अकेला छोड़ दिया जाएगा। होप ये सुनकर बहुत ज्यादा गुस्सा हो जाती है और वो उसी वक्त आगे बढ़कर एंडर्स का गला काट देती है। जब एंडर्स के हाथ से जैम नाइन की शीशी नीचे गिरने लगती है, तब होप उसे लपक कर पकड़ लेती है और वो तुरंत ही वाटर पाइप में उसकी ड्रॉप को डालने के लिए भागती है। होप जैम नाइन की बोतल से उसकी एक ड्रॉप को नीचे गिरा देती है, लेकिन तब तक डियोसा उसके पीछे पीछे भागकर आ चुकी है। डियोसा उस ड्रॉप को अपने हाथ के ऊपर ले लेती है और तुरंत ही डियोसा की बॉडी क्रिस्टलाइज होना शुरू हो जाती है। होप डियोसा की इस हालत को देखकर बहुत जोरों से चिल्लाने लग जाती है और सभी मेंटेनेंस रूम से बाहर निकल आते हैं। डियोसा पूरी तरह से क्रिस्टलाइज होकर मर जाती है।
द्वारा घायल किए गए गार्ड को लेविट एम कैप के थ्रू एग्जामिन करना शुरू करता है। तभी वो कुछ देखकर चौंक जाता है। वो एम कैप के जरिए उस गार्ड की मेमोरीज को स्लो डाउन करता है। तब उसे दिखाई देता है कि जो एक्सप्लोजन बेलेमी के टाइम हुआ था, उस एक्सप्लोजन के होने से पहले बेलेमी वहीं मौजूद सैंक्टम के गार्ड्स के साथ एनोमली के रास्ते कहीं चला गया था। अब इस वक्त हमें बेलेमी की ओर ले जाया जाता है, जो कि एनोमली के रास्ते से होते हुए एक नए प्लेनेट इथेरिया तक पहुंच चुका है। इथेरिया में बेलेमी उस स्टोन कंडक्टर के साथ है। बेलेमी को बहुत गुस्सा आता है, वो उठता है
और उस स्टोन कंडक्टर को बहुत बुरी तरह मारने लग जाता है। बेलेमी उस स्टोन कंडक्टर का पैर भी तोड़ देता है। बेलेमी जब अपने चारों ओर उस प्लेनेट को देखता है, तब उसे दूर पहाड़ी की एक चोटी पर एक ग्रीन लाइट चमकती हुई दिखाई देती है। बेलेमी समझ जाता है कि ये ग्रीन लाइट एनोमली स्टोन की है, जहां पहुंचकर ही वो लोग वापस किसी और प्लेनेट तक जा सकते हैं। बेलेमी वहां पर चढ़ने के लिए ट्राई करता है, लेकिन वो सक्सेसफुल नहीं हो पाता। अब बेलेमी जान जाता है कि उसे ऊपर तक चढ़ने के लिए किसी की मदद की ज़रूरत पड़ेगी। बेलेमी स्टोन कंडक्टर को खींचकर एक गुफा तक ले गया है और अब वो उस स्टोन कंडक्टर का फर्स्ट एड भी कर रहा है, क्योंकि बेलेमी समझ चुका है कि उसके बिना वो उस क्लिफ तक नहीं पहुंच सकता है। बेलेमी स्टोन कंडक्टर के फर्स्ट एड करने के साथ साथ कुछ लंबी लंबी रस्सियां भी बना लेता है। बेलेमी उस प्लेनेट पर पानी भी खोज लेता है और आग की सहायता से खाना भी बना लेता है। बेलेमी स्टोन कंडक्टर को बताता है कि ये सब कुछ उन लोगों को आर्क पर पाइक ने सिखाया था। बेलेमी अपना टाइम पास करने के लिए स्टोन कंडक्टर की डायरी को भी पढ़ने लग जाता है। स्टोन कंडक्टर की डायरी में शेफर्ड के बारे में ही लिखा हुआ था। बेलेमी उस डायरी को पढ़कर शेफर्ड के जीवन के बारे में और उसके विचारों के बारे में काफ़ी कुछ जान जाता है। बेलेमी का बीच बीच में स्टोन कंडक्टर के साथ शेफर्ड की बातों को लेकर काफ़ी डिस्कशन होता है। स्टोन कंडक्टर बेलेमी को कन्विंस करने की कोशिश करता है कि शेफर्ड उन लोगों की भलाई के लिए काम कर रहा है और इसमें शेफर्ड का कोई भी स्वार्थ नहीं है। शेफर्ड चाहता है कि आखिर में पूरी दुनिया में ह्यूमैनिटी बची रहे और वो उसी की भलाई के लिए काम कर रहा है। धीरे धीरे स्टोन कंडक्टर ठीक हो जाता है। स्टोन कंडक्टर और बेलेमी क्लिफ की तरफ चढ़ाई शुरू कर देते हैं। बेलेमी को स्टोन कंडक्टर की बातों से पता चलता है कि शेफर्ड यानी कि बिल कैडोगन इस प्लेनेट पे पहले भी आ चुका है। बेलेमी और स्टोन कंडक्टर पहाड़ी के ऊपर बहुत ऊपर तक चढ़ जाते हैं। तब वहां पर उन लोगों को स्नो मिलना शुरू हो जाती है। स्टोन कंडक्टर बेलेमी को बताता है कि बिल कैडोगन जब यहाँ पर आया था तब उसने स्नो के खत्म होने का इंतजार किया था और उसी के बाद उसने आगे की चढ़ाई जारी रखी थी। बेलेमी स्टोन कंडक्टर की इस बात को मानने से मना कर देता है। बेलेमी चाहता है कि वो क्लिफ तक अपनी चढ़ाई को जारी रखे, लेकिन जैसे जैसे वो दोनों ऊपर बढ़ते जाते हैं वहाँ का टेम्परेचर बहुत ज़्यादा डाउन होना शुरू हो जाता है। बेलेमी इससे आगे नहीं जा पाता। तब स्टोन कंडक्टर को वहां पर एक केव दिखाई देती है। स्टोन कंडक्टर बेलेमी को लेकर उस केव के अंदर जाता है। बेलेमी को स्टोन कंडक्टर की डायरी से बिल कैडोगन के बारे में काफी कुछ पता चल चुका है। बेलेमी उस गुफा को देखकर समझ जाता है कि वो गुफा केव ऑफ एसेंट कहलाती है और बिल कैडोगन स्नोई सीजन में उस गुफा में रुक चुका है। वहां पर बेलेमी और स्टोन कंडक्टर को बिल की फैमिली फोटोग्राफ भी मिलती है। स्टोन कंडक्टर बेलेमी को बताता है कि इस जगह बिल को कुछ सिविलाइज्ड लोग मिले थे जिनको बिल अपने साथ बार्डो तक लेकर गया था।
बेलेमी और स्टोन कंडक्टर को बहुत महीनों तक उस गुफा के अंदर रहना पड़ता है। उस गुफा के अंदर उन लोगों को खाने के लिए कुछ भी नहीं मिलता। तब वो लोग वहीं पर उगी हुई वीड्स और वहां घूम रहे स्कॉर्पियो को खाकर अपना समय बिताते हैं। स्टोन कंडक्टर बेलेमी को इस बीच शेफर्ड की प्रेयर और शेफर्ड के विचारों के बारे में लगातार बताता जाता है, जिसे सुनकर बेलेमी को हेलुसिनेशन होने लग जाते हैं। वो भी शेफर्ड के विचारों को अंदर से मानने लग जाता है और उसे एक मोमेंट पे शेफर्ड भी दिखाई देता है। उन्हीं में से एक मोमेंट पे बेलेमी को एक समय अपनी मम्मी दिखाई देती है और उसकी मम्मी बेलेमी को कहती है कि बेलेमी को लाइट की तरफ जाना चाहिए। कुछ दिनों बाद वहां पर तूफान थम जाता है और स्नो गिरना बंद हो जाती है। बेलेमी और स्टोन कंडक्टर एक बार फिर से अपनी चढ़ाई को शुरू कर देते हैं। एक मोमेंट ऐसा आता है कि जब स्टोन कंडक्टर ऊपर से नीचे गिरने ही वाला होता है, स्टोन कंडक्टर बेलेमी को कहता है कि ये रस्सी बहुत ज़्यादा कमज़ोर है और बेलेमी उसको गिर के मर जाने दे। लेकिन बेलेमी क्योंकि मैनकाइंड को काफ़ी कुछ मानने लगा है, वो स्टोन कंडक्टर को नीचे गिरने से बचा लेता है। बेलेमी और स्टोन कंडक्टर फाइनली क्लिफ तक पहुंच जाते हैं। वहां पर उन्हें स्पाइरल स्टोन मिलता है। वो दोनों स्पाइरल स्टोन पर कोट्स को डाल देते हैं और एनोमली का दरवाजा खुल जाता है। बेलेमी और स्टोन कंडक्टर देखते हैं कि इस बार एनोमली पहाड़ी के नीचे है, जिसके लिए उन्हें नीचे कूदना होगा। स्टोन कंडक्टर शेफर्ड का नाम लेके नीचे कूद जाता है। उसके पीछे पीछे बेलेमी भी एक बार हिचकिचाता है, लेकिन फिर शेफर्ड का नाम लेकर कूद जाता है। बेलेमी और स्टोन कंडक्टर एनोमली के रास्ते से होते हुए बार्डो प्लेनेट में पहुंचते हैं, जहां पर उन लोगों का welcome shepherd करता है। बेलेमी शेफर्ड को देखकर इतना ज्यादा इम्प्रेस्ड हो जाता है कि वो उसको माय शेफर्ड कहकर बुलाता है। इतने महीनों में बेलेमी स्टोन कंडक्टर के साथ रहते रहते शेफर्ड के विचारों को अंदर ही अंदर मानने लगा था। बार्डो में ऑक्टेविया, गैब्रियल, इको और क्लार्क सभी शेफर्ड के डाइनिंग क्वार्टर्स में मौजूद हैं। तभी वहां पर बेलेमी को लेकर बिल एंटर करता है। इको, ऑक्टेविया, क्लार्क सभी लोग आश्चर्य से बेलेमी को देखने लग जाते हैं। ऑक्टेविया और इको बेलेमी की ओर बढ़ते हैं, लेकिन बार्डो के गार्ड्स उनकी तरफ गन पॉइंट आउट कर देते हैं, जिसके कारण वो बेलेमी से मिलने आगे नहीं बढ़ पाते। क्लार्क धीरे से बेलेमी की ओर बढ़ती है और उसे गले लगा लेती है। क्लार्क क्योंकि इन लोगों की चाबी है, इसीलिए ये लोग क्लार्क की ओर गन पॉइंट आउट नहीं करते। क्लार्क बेलेमी के गले लगती है और उसे बताती है कि शेफर्ड को ऐसा लगता है कि क्लार्क के पास की है। बेलेमी तभी क्लार्क को एकाएक अपने से अलग करता है और वो शेफर्ड की ओर घूम जाता है। बेलेमी शेफर्ड को बताता है कि क्लार्क की नेक में अब की नहीं है और की जिसे कि ये लोग फ्लेम बोला करते थे पूरी तरह से डिस्ट्रॉय हो चुकी है। ऑक्टेविया, क्लार्क और इको बेलेमी के मुंह से ये सब सुनते हैं और शॉक्ड रह जाते हैं। क्लार्क को बेलेमी से इस तरह के बिहेवियर की बिल्कुल भी आशा नहीं।
चलिए पहले चलते हैं सैंक्टम की ओर, जहां पर शेड हेडा ने सभी लोगों को कंट्रोल करना शुरू कर दिया है। वो चाहता है कि लोग उसके सामने नील डाउन करें। सबसे पहले वो मॉर्फी और इमोरी को नील डाउन होने के लिए कहता है। मॉर्फी और इमोरी शेड हेडा को कहते हैं अगर उन लोगों को सैंक्टम अच्छे से चलाना है तो इमोरी और मॉर्फी को छोड़ना पड़ेगा, क्योंकि वही दोनों न्यूक्लियर रिएक्टर रूम के बारे में सब कुछ जानते हैं और वहां से सैंक्टम को पूरी तरह से कंट्रोल कर सकते हैं। शेड हेडा इमोरी और मॉर्फी की बात सुनते हुए उन दोनों को आजाद कर देता है। शेड हेडा इसके बाद एलिजियस थ्री के प्रिजनर्स को अपने सामने नील डाउन होने के लिए कहता है। एलिजियस थ्री के प्रिजनर्स शेड हेडा के सामने नील डाउन हो जाते हैं। इसके बाद बारी आती है चिल्ड्रन ऑफ गैब्रियल की। चिल्ड्रन ऑफ गैब्रियल नेल्सन के साथ वहां पर आते हैं, लेकिन नेल्सन और बाकी चिल्ड्रन ऑफ गैब्रियल शेड हेडा के सामने नील डाउन करने से मना कर देते हैं। शेड हेडा एक मशीन गन उठाकर सभी चिल्ड्रन ऑफ गैब्रियल को मार डालता है। वो नेल्सन से आखिरी बार पूछता है कि क्या नेल्सन अभी भी नील डाउन करना चाहता है। नेल्सन शेड हेडा के सामने नील डाउन करने से मना कर देता है। तब शेड हेडा नेल्सन को भी मार डालता है। शेड हेडा का कमांडर नाइट आकर शेड हेडा को बताता है कि सभी लोगों ने शेड हेडा के सामने सरेंडर कर दिया है। शेड हेडा नाइट से मैडी और गाया के बारे में पूछता है। नाइट शेड हेडा को बताता है कि मैडी और गाया दोनों ही मिसिंग हैं और उन लोगों को क्लार्क और उनके ग्रुप के बारे में भी कुछ भी पता नहीं चल पाया है। शेड हेडा के हाथों में मैडी की नोटबुक है जिसमें कि स्पाइरल स्टोन से रिलेटेड पिक्चर्स बनी हुई हैं। शेड हेडा मैडी की उस नोटबुक को गौर से देखता है और कहता है कि वो इन सब चीजों को बहुत अच्छे से पहचानता है। ऐसा लगता है कि शेड हेडा को फाइनल वॉर के कोड के बारे में पता है। शेड हेडा इंदिरा से और ट्री क्रू के सभी मेंबर्स से पैलेस के अंदर पड़ी हुई डेड बॉडीज को क्लीन करने के लिए कहता है। इंदिरा जब डेड बॉडीज को क्लीन कर रही होती है तब उसे मैडी का फ्रेंड लूका उन लोगों के बीच में पड़ा हुआ दिखाई देता है। इंदिरा लूका को कहती है कि वो मरे होने का दिखावा करे। इंदिरा उसे ट्रॉली में बाकी डेड बॉडीज के साथ डाल लेती है। मॉर्फी और इमोरी मशीन गैराज में है, जहां पर उन लोगों ने मैडी के समेत कई लोगों को न्यूक्लियर रिएक्टर रूम के अंदर छिपाया हुआ है। इंदिरा ल्यूका को लेकर इमोरी और मॉर्फी के पास आती है और वो ल्यूका को इमोरी और मॉर्फी के हवाले कर देती है, जिससे कि वो लोग ल्यूका को भी बाकी लोगों के साथ अंदर छिपा लें। शेड हेडा को इंदिरा के ऊपर भरोसा नहीं होता।
शेड हेडा इंदिरा के पीछे निकी को भेज देता है। निकी इंदिरा के पीछे पीछे मशीन गैराज तक आती है और इंदिरा के मशीन गैराज से जाने के बाद वो मशीन गैराज का दरवाज़ा खटखटाती है। मॉर्फी और इमोरी निकी को अंदर लगे हुए कैमरे से देख लेते हैं। मॉर्फी मशीन गैरेज का दरवाज़ा खोलने के लिए बाहर जाता है और इमोरी किसी भी सिचुएशन से लड़ने के लिए वहीं रुक जाती है। निकी मशीन गैराज के अंदर आती है और मॉर्फी को न्यूक्लियर रिएक्टर रूम का दरवाज़ा खोलने के लिए फोर्स करती है। जब मॉर्फी न्यूक्लियर रिएक्टर रूम का दरवाज़ा खोल देता है, तब निकी देख लेती है कि वहाँ पर उन लोगों ने मैडी के समेत बहुत सारे लोगों को छिपाया हुआ है। निकी ये देख के बहुत गुस्सा हो जाती है। वो मॉर्फी को धमकी देती है कि वो अभी जाकर शेड हेडा को यहाँ के बारे में सब कुछ बता देगी। तभी वहाँ पर पीछे से इमोरी आती है और निकी के ऊपर वार करके उसे बेहोश कर देती है। इधर पैलेस में नाइट शेड हेडा के लिए बहुत सारे गिफ्ट लेकर आता है, जिसमें कि हड्डियों से बना हुआ एक थ्रोन भी है। नाइट शेड हेडा के लिए एनोमली स्टोन भी लेकर आया है, जो कि उसे गैब्रियल के टेंट से मिला था। नाइट इसी वक्त शेड हेडा को बताता है कि निकी मशीन गैराज रूम तक इंदिरा के पीछे पीछे गई थी। शेड हेडा नाइट के मुंह से ये सुनता है और वो नाइट को लेकर तुरंत ही मशीन गैराज तक पहुंच जाता है। इधर मॉर्फी और इमोरी को शेड हेडा और उसके साथियों के आने के बारे में कैमरे से पता चल जाता है। शेड हेडा बाहर से चिल्लाकर मॉर्फी को मशीन गैरेज का दरवाजा खोलने के लिए कहता है। इमोरी माइक पर चिल्लाकर बताती है कि अगर उन लोगों ने मॉर्फी को कुछ भी नुकसान पहुंचाने की कोशिश की तो वो न्यूक्लियर रिएक्टर रूम को उड़ा देगी, जिससे कि पूरा का पूरा सैंक्टम खत्म हो जाएगा। नाइट को इमोरी के इस बात के ऊपर भरोसा नहीं होता, लेकिन मॉर्फी उनको एश्योर करता है कि इमोरी जो भी कह रही है वो सच कह रही है और अगर उसने ऐसा किया तो पूरा का पूरा सैंक्टम खत्म हो सकता है। शेड हेडा को चेस बहुत पसंद है। वो वहाँ पर चेस रखे हुए देखता है और बहुत ज़्यादा खुश हो जाता है। इधर बार्डो में बिल कैडोगन बहुत ज़्यादा टेंशन में है, क्योंकि अब उसे पता चल चुका है कि क्लार्क के हेड में की नहीं है। बिल कैडोगन गैब्रियल के ऊपर बहुत गुस्सा करता है। बिल कैडोगन गैब्रियल से कहता है कि जब उसे क्लार्क के बारे में सब कुछ पता था कि उसकी नेक में फ्लेम नहीं है, तब उसने बिल कैडोगन को ये सब बातें क्यों नहीं बताई। बिल कैडोगन गैब्रियल को गिरफ्तार करवा के सेल के अंदर भिजवा देता है। उसी वक्त बेलमी बिल के पास आता है। बिल बेलमी को कहता है कि उसके दोस्तों को इस बात की सजा मिलेगी कि उन लोगों ने क्लार्क की सच्चाई को बिल से छिपाया। तब बेलमी बिल को सजेस्ट करता है कि उन लोगों के सामने एक और रास्ता भी है। बिल के पूछने पर बेलमी उसे बताता है कि वो लोग उस फ्लेम को ढूंढकर उसे रिपेयर कर सकते हैं और उसकी सहायता से फाइनल वॉर तक पहुंच सकते हैं। बिल बेलमी की इस बात को सुनकर बहुत खुश हो जाता है। वो बेलमी से कहता है कि अगर उसके दोस्तों ने उसे फ्लेम दे दी और उसे रिपेयर कर दिया और उसकी फाइनल कोर्ट तक पहुंचने में मदद की, तब वो क्लार्क और उसके दोस्तों को यहाँ से इजीली जाने देगा।
बेलेमी सबसे पहले इको और रेवन के रूम में जाता है और उन्हें बिल के साथ हुई अपनी बातचीत के बारे में बताता है। इको और रेवन बेलेमी के मुंह से ये सब सुनकर खुश नहीं होते। इको को ऐसा लगता है कि बेलेमी अब वो पुराना वाला बेलेमी नहीं रहा, वो पूरी तरह से बदल चुका है। रेवन बेलेमी को कहती है कि वो फ्लेम के बारे में कुछ नहीं जानती। तब बेलेमी अपने साथ आए गार्ड्स को ऑर्डर देता है कि वो लोग रेवन को मेमोरी कैप रूम तक ले जाएं और वो लोग जहां पर बार्डो के साइंटिस्ट उसके माइंड को रीड करके फ्लेम के बारे में पता लगा लेंगे। इको बेलेमी को इस तरह से देखकर निराश हो जाती है। बेलेमी इको को देखकर उसे समझाने की कोशिश करता है कि वो ये सब पीस के लिए कर रहा है और ये युद्ध उन लोगों का आखिरी युद्ध होगा। इसके बाद वो लोग शांति से जीवन बिताएंगे। बेलेमी इको को उसी हालत में छोड़कर बाहर निकल जाता है। वहीं पर एक रूम में जॉर्डन और होप मौजूद हैं। होप और जॉर्डन आपस में बात करने लग जाते हैं। तब वो दोनों रियलाइज करते हैं कि उन दोनों का बचपन अकेले बीता है। वो दोनों अपने आप ही अकेले ब्रॉटअप हुए हैं और वो दोनों काफ़ी कुछ एक समान हैं। होप इस वक्त बहुत ज़्यादा दुखी है क्योंकि उसने अपने सबसे प्यारे डेव को खो चुका है और अब उसकी मॉम भी इस दुनिया में नहीं है। जॉर्डन होप को समझाने की कोशिश करता है कि डियोसा ने अपनी जान होप को बचाने के लिए नहीं दी, वो होप की आत्मा को बचाना चाहती थी, जिससे कि होप को आगे जाकर अपने किए के ऊपर गिल्टी महसूस ना हो। होप जॉर्डन की इस बात को सुनकर रोने लग जाती है और जॉर्डन होप को सांत्वना देने लग जाता है। वहीं पर एक रूम में ऑक्टेविया और क्लार्क बंद हैं। क्लार्क और ऑक्टेविया आपस में बात करते हैं कि वो दोनों सिंगल पेरेंटिंग कर रहे हैं। ऑक्टेविया होप के लिए एक सिंगल मदर के समान है, जबकि क्लार्क मैडी के लिए वही रोल प्ले करती है। उसी वक्त वहां पर बेलेमी बार्डो के दो गार्ड्स के साथ एंटर करता है। बेलेमी क्लार्क और ऑक्टेविया को अपने प्लेनेट इथेरिया पर बिताए गए पलों के बारे में बताता है, लेकिन क्लार्क और ऑक्टेविया को अब बेलेमी की बातों पर भरोसा नहीं है। वो अविश्वास की नजरों से बेलेमी की ओर देखती हैं। क्लार्क बेलेमी को कहती है कि मैं आज अपने बेस्ट फ्रेंड के सामने खड़ी हूँ, लेकिन मैं अपने बेस्ट फ्रेंड को नहीं पहचान पा रही। ऐसा लगता है कि वो दूर कहीं गुम हो चुका है। बेलेमी को क्लार्क की इन बातों से कोई फर्क नहीं पड़ता। वो क्लार्क से सिर्फ फ्लेम के बारे में ही जानना चाहता है। तब क्लार्क झल्लाकर उसे कहती है कि वो यहाँ से चला जाए। बेलेमी अपने साथ आए गार्ड्स को इशारा करता है और उन्हें कहता है कि वो लोग क्लार्क को एम कैप रूम तक ले जाएं, ताकि वहां क्लार्क की मेमोरी को पढ़कर फ्लेम के बारे में पता लगाया जा सके। क्लार्क को एम कैप रूम में दिखाया जाता है। क्लार्क बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है, वो इतना इजीली गिव अप नहीं करती और अपनी मेमोरीज को वहाँ मौजूद साइंटिस्ट को नहीं दिखाती, जिसके कारण वहाँ मौजूद साइंटिस्ट क्लार्क के न्यूरल लिंक तक नहीं पहुँच पाते और क्लार्क का माइंड डैमेज होने लग जाता है। बिल क्लार्क की इस हालत को देखकर एम कैप मेमोरी रीडिंग को वहीं रोकने के लिए कहता है और वो क्लार्क को धमकाता है कि अगर उसने उन लोगों की मदद नहीं की
तो वो क्लार्क के सभी दोस्तों को स्काईरिंग प्लैनेट में भेज देगा। क्लार्क बिल की इस बात को मानकर उसे फ्लेम के बारे में बताने के लिए तैयार हो जाती है। बदले में क्लार्क बिल से कहती है कि वो उसके सभी दोस्तों को बार्डो से सेफली सैंक्टम तक पहुंचा दे। वो सभी लोग स्टोन रूम में मिलते हैं, जहां पर Cadogan, Miller, Jordan, Echo, Octavia और होप को एनोमली स्टोन का यूज करके कहीं भेज देता है। एनोमली स्टोन रूम में बिल के सामने क्लार्क, गैब्रियल और रेवन अभी भी मौजूद हैं। रेवन समझ जाती है कि बिल ने उनके दोस्तों को सैंक्टम में नहीं भेजा है। क्लार्क के इसका कारण पूछने पर बिल उसे बताता है कि उसके दोस्त इस वक्त सेफ हैं, लेकिन सिर्फ वही जानता है कि वो लोग कहाँ हैं और अगर क्लार्क ने उसे फ्लेम के बारे में नहीं बताया तो वो अपने दोस्तों से कभी भी नहीं मिल पाएगी। बिल ने क्लार्क के दोस्तों के साथ गैब्रियल और रेवन को नहीं भेजा था, क्योंकि गैब्रियल और रेवन दोनों एनोमली स्टोन को एक्टिवेट करने के बारे में सब कुछ जानते थे। इधर हमें वापस सैंक्टम की ओर ले जाया जाता है, जहां पर एनोमली स्टोन अब शेड हेडा के पैलेस में मौजूद है। शेड हेडा देखता है कि एनोमली स्टोन एक्टिवेट हो गया है और एनोमली का दरवाजा खुल जाता है। एनोमली के रास्ते से होते हुए Raven, Clarke, Gabriel, Bellamy, Bill sanctum तक आ पहुंचते हैं। क्लार्क जैसे ही एनोमली डोर के थ्रू सैंक्टम के अंदर आती है और अपना हेलमेट उतारती है, वो वहां के हालात देखकर चौंक जाती है और सबसे पूछती है कि वहां क्या हो रहा है। मॉर्फी क्लार्क को देखकर मुस्कुराता है और उसे कहता है कि वो नहीं जानता कि इस कहानी को वो क्लार्क को किस तरह से सुनाना शुरू करे।